वालेकुम welcome back to our channel. So ये वीडियो जो हमारा जो वाटर का चैप्टर चल रहा था, उसके अंदर हमने पीछे जो डिस्कस किया था वेस्ट वाटर के ट्रीटमेंट के बारे में, जिसके अंदर हमारा जो म्यूनसिपल वेस्ट वाटर की जो हमारे पास ट्रीटमेंट होती थी, देन उसके अलावा वाटर की जो hardness थी उसको किस तरह रिमूव किया जाता था, उसकी मेजरिंग होती थी, और वाटर hardness क्या होती थी, ये वो सारे वाटर के सोर्सेज देखे थे। इसके अंदर हम जो हमारी जो डेली लाइफ की प्रॉब्लम है उसको डिस्कस करेंगे कि जो हमारे पास chemistry इन्वॉल्व होती है in the formation of scales और उसकी प्रिवेंशन क्या है, स्केल बनते किस तरह हैं पानी के अंदर और उनसे बचाव के तरीके क्या क्या हैं। अब जो ज़्यादातर हमारे पास कमर्शियल वाटर होता है जो हमारे कमर्शियल यूज़ के लिए आता है, उसके अंदर आम तौर के ऊपर अल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं। अल्कलाइन अर्थ मेटल जो हमारे पास सेकंड ग्रुप के होते हैं, हमारे पास beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium वगैरह वगैरह, उनके कटाइंस पाए जाते हैं। जिस तरह हमारे पास magnesium हो गया, calcium हो गया, बेरियम हो गया, ये उनके कटाइंस होते हैं। और अनाइंस जैसे कि कार्बोनेट्स हो गए, बाई कार्बोनेट्स हो गए, सल्फेट आ गए, देन उसके अलावा सिलिकेट आ गए, एंड ऑक्सालेट, फास्फेट्स एटसेट्रा। कटाइन और एनाइन जब हमारे पास डिफरेंट कम्बिनेशन होता है ना, जब इन दोनों कटाइन और एनाइन का, तो ये हमारे पास एक पोटेंशियली स्केलेंट सिस्टम को जो है वो राइज देगा। तो इट मीन्स कि हम कह सकते हैं कि जिस तरह हमारे पास एज ए कम्बिनेशन के तौर के ऊपर कटाइन और एनाइन के calcium कार्बोनेट आ गया, then calcium silicate, barium sulphate, magnesium sulphate etcetera, तो ये वाली सारी चीज़ें बनेंगी। तो एक इंस्टेंस के लिए कह रहे जी हम चले लेट्स लेट्स सपोज चेक कर लेते हैं। तो ये जो कम्बिनेशन हो गया तो ये एक ऐसी कंसंट्रेशन के अंदर होगा जो एक्सीड कर जाएगा इनके सॉल्युबिलिटी ऑफ रिएक्शन प्रोडक्ट्स, तो ये प्रेसिपिटेशन बन जाएंगी, ठीक है, उनकी प्रोडक्ट सॉल्युबिलिटी तक उनकी प्रेसिपिटेशन precipitate आउट हो जाएगी, यानी कि इनसॉल्युबल पार्टिकल्स बन जाएंगे जो कि हमारे लिए डिफरेंट प्रॉब्लम काज करेंगे। तो स्केल एक हमारे पास कह सकते हैं कि हमें हमारी ये एक सीरियस प्रॉब्लम है डेली लाइफ के अंदर, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये प्रिवेंट करता है इफ़ेक्टिव हीट ट्रांसफ़र को। अब वाटर हमारे पास एक हीट ट्रांसफ़र के तौर पे भी यूज़ तो नहीं हो सकता, लेकिन एक अच्छा हीट ट्रांसफ़र होता है। लेकिन स्केलेंट क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास इफ़ेक्टिव हीट ट्रांसफ़र वाटर को नहीं रहने देते, ये इंटरफेयर्स करते हैं फ्लूइड फ्लो के साथ, कोरोजन को बढ़ाते हैं, बैक्टीरिया को इन्वाइट करते हैं कि आओ हमारी तरफ।
अब स्केल एक एक्सपेंसिव प्रॉब्लम है, ठीक है, और ये बहुत सी industrial सिस्टम्स के अंदर डिलेज करती है, शट डाउन करती है क्लीनिंग और रिमूवल के लिए बड़ा प्रोसेस, लंबा प्रोसेस होता है ये। ये एक मोस्ट प्रोमिनेंट होता है पल्प और पेपर इंडस्ट्री के अंदर। अब जो हमारे पास, अब ज़ाहिर सी बात है ना, पेपर इंडस्ट्री के अंदर जो हमारे पास वुड पल्प होता है उसका बड़ा रोल होता है। अब जो पेपर और पल्प इंडस्ट्री है इसके अंदर स्केलिंग जो है ये बड़ी प्रॉब्लम काज करती है। तो अब ये है, अभी हमारे पास एक प्रोसेस थोड़ा सा महंगा है, एक्सपेंसिव प्रॉब्लम है। तो जहाँ scale major problem काज करते हैं, ये डाइजेस्टर्स हो गए, वेपोरेटर्स हो गए, लिक्विड हीटर्स हो गए, एटसेट्रा, ब्लीच प्लांट्स वगैरह हो गए। तो हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं जो रिलेशनशिप है scale formation के और स्केल प्रिवेंशन के। तो उसके लिए हमें एक फॉल जो फिनोमिना थ्रेशोल्ड इफेक्ट और स्केल इनहिबिशन जो हमारे पास है इसको समझना पड़ेगा गौर से। उसी के बाद हम उसकी स्केलिंग की Formation और उसकी प्रिवेंशन के बारे में अच्छे तरीके से देख सकेंगे कि स्केलिंग होती क्यों है और स्केलिंग की प्रिवेंशन क्यों की जाती है। थ्रेशोल्ड इफेक्ट और स्केल इनहिबिशन जो हमारे पास है तो उसको हम डिस्कस करेंगे। उसी के बाद हमें scale formation और स्केल प्रिवेंशन का पता चलेगा। तो बेसिकली ये जो थ्रेशोल्ड इफेक्ट था इसको डिस्कवर किया गया था लेट नाइनटीन थर्टीज़ के, यानी कि 1930 के आखिर में। तो ये कब डिस्कवर किया गया था? जब हमारे पास sodium hexa metaphosphate को 1 से 10 ppm parts पर मिलियन की कंसंट्रेशन पे फाउंड किया गया था to retard और inhibit the precipitation of super saturated solution of carbon, sorry calcium carbonate, यानी कि calcium carbonate के सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन का जो हमारे पास precipitation बनती थी उसके जो रिटार्ड या इनहिबिट करने के लिए जब sodium हेक्सा मेटाफॉस्फेट की इतनी वैल्यू पाई गई तो वहाँ जो हमारे पास थ्रेशोल्ड इफेक्ट जो है वो जो है डिस्कवर हुआ। और इस लो कंसंट्रेशन जो सब स्टोइचियोमेट्रिक हमारे पास रिक्वायर थी, ये टर्म जो है वो थ्रेशोल्ड ट्रीटमेंट के नाम से हमारे पास अप्लाई की गई। तो इसका मतलब कि जब हमारे पास प्रेसिपिटेशन जो इनहिबिटर होगा जो प्रेजेंट होगा in a potentially scale forming system, एक हमारे पास एक हमारे पास जो मार्कली जो लो कंसंट्रेशन है जो हमारे पास रिक्वायर है, यानी कि अब ज़ाहिर सी बात है थ्रेशोल्ड हमारे पास बेसिकली आमतौर पे इंग्लिश में लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है दहलीज़ के लिए, तो यानी कि यही समझ लें कि स्टार्टिंग मटेरियल के अंदर जो हमारे पास प्रोसेस हो रहा है। तो जो precipitation inhibitor होंगे जिनके अंदर हमारे पास sodium hexametaphosphate है तो उसको कहते हैं हम एग्जिबिटा थ्रेशोल्ड इफेक्ट। तो ये हमारा जो है ये एक थ्रेशोल्ड इफेक्ट जो है वो शो करेगा। तो उसके बाद हमारे पास थ्रेशोल्ड इफेक्ट के बाद स्केल इनहिबिशन आएगी। तो जो हमारे पास होता है ना ए टी M P. A T M P हमारे पास one of the best threshold scale inhibitor होता है, ठीक है अराउंड। और ये सुपीरियर होता है एज़ कंपेयर टू जो हमारे पास इनऑर्गेनिक पॉलीफास्फेट्स होते हैं ना, जिनके अंदर हमारे पास फास्फेट ईस्टर्स आ गए, पॉलीअक्राइलेट्स आ गए। और कहता है जी it has been possible to keep in solution 6500 ppm of calcium carbonate with 2 ppm of ATMP। यानी कि अगर हमारे पास एक मोल इसका आ जाए तो हम क्या कर सकते हैं, एक दस हज़ार मोल जो है वो calcium कार्बोनेट के रख सकते हैं। ये हमारे पास जो है वो बचाव करता है स्के स्केलिंग से। ये हमें क्या देगा, ए टी एम पी परहेज़ करता है calcium कार्बोनेट की स्केलिंग से। तो और हमारे पास क्या होगा, दो पीपीएम के लिए पैंसठ सौ है, और जो हमारे पास पाँच हज़ार पीपीएम जो होगी calcium कार्बोनेट की, उसके लिए हमारे पास टू पीपीएम आएगा ए टी एम पी। तो let's suppose ये हमारे पास हम कह सकते हैं कि जरा जो हमारा सी ए एस ओ फोर आएगा उसके पचपन सौ मोल्स और एक मोल हमारा आ गया ए टी एम पी का, ठीक है। तो it means कि हमारे पास पीएच जो होगी वो सिंपल पीएच होगी, सेवन पीएच आ गई, ठीक है। और रूम टेम्परेचर हमारे पास ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, और ये पीरियड होता है हमारे पास ऑलमोस्ट सौ आवर्स का, हंड्रेड आवर्स का। तो जबकि ऑन the other hand जो हमारे पास अमाइनो कार्बोक्सिलेट होते हैं, जिनके अंदर हमारे पास एन टी ए आ गया, ठीक है, इथाइलिन डाई अमाइन टेट्राएसिटेट ई डी टी ए आ गया, डी पी टी ए आ गया, और एक हमारे पास है हाइड्रोक्सी कार्बोक्सिलिक एसिड जिनके अंदर ग्लूकोनेट्स आ गया, ग्लूकोहेप्टोनेट्स आ गया। ये अगर चाहे ये बड़े इफ़ेक्टिव चिलेटिंग एजेंट्स हैं, ये जितने के जितने मैंने नाम लिए हैं ये सारे के सारे जो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, लेकिन ये हमारे पास थ्रेशोल्ड एक्टिविटीज़ एग्जिबिट नहीं करते हैं ये जितने भी मैंने नाम लिए। जबकि जो प्रेजेंट जो हमारे पास मैकेनिस्टिक जो हमारे पास थ्योरीज हैं ना, जो पास्टुलेट हैं, वो कहती हैं कि जो हमारे पास थ्रेशोल्ड एजेंट होता है ना, वो एड्जॉर्ब्ड हो जाता है ग्रोथ साइड जो होती है स्केलेंट क्रिस्टलाइट की during the process of crystallization. हम इसको रिटर्न फॉर्म में हमारे पास जो डिफरेंट हमारे पास अमाइनो कार्बोक्सिलेट आ गए, hexa sorry hydroxy carboxylic acid आ गए, इनके अंदर ये एग्जिबिट नहीं करते थ्रेशोल्ड एक्टिविटीज़ को। तो तो प्रेजेंट जो हमारे पास मैकेनिस्टिक थ्योरीज है वो पॉस्टुलेट करती हैं कि जो हमारे पास थ्रेशोल्ड एजेंट होते हैं, ये ग्रोथ साइड्स जो होती है ना, एक स्केलेंट समझ लें, एक स्केलेंट हमारे पास क्रिस्टलाइट है और ये प्रोसेस कौन सा आ रहा है क्रिस्टलाइजेशन का। Let's suppose ये हमारे पास एक स्केलेंट क्रिस्टलाइट है, तो इसकी जो हमारे पास ग्रोथ साइड्स होंगी ना, उसके ऊपर जो थ्रेशोल्ड एजेंट होगा वो एड्जॉर्ब हो जाएगा उसकी, उसके ऊपर इस, उस सतह के ऊपर, ऊपर वाली जो साइट होगी।
तो ये हमें किसने बताया था? जो प्रेजेंट मैकेनिस्टिक थ्योरीज थी। तो ये जो एड्जॉर्प्शन होती है ना, ये बेसिकली इस ये जो एड्जॉर्प्शन हुई है इसकी सतह के ऊपर ये अल्टर कर देगी, चेंज कर देगी उसके ग्रोथ पैटर्न को। तो जो रिजल्टेंट स्केलेंट हमारे पास क्रिस्टल बनेगी ना, वो ज़्यादा स्लोली बनेगी और हाईली डिस्टॉर्टेड होंगी। It means कि जब एड्जॉर्प्शन होगी तो जो हमारे पास Scales बनेंगे वो क्या होंगे, हाईली डिस्टॉर्टेड होंगे, यानी कि उनकी शक्ल में पहले बिगाड़ पैदा हुआ होगा। और then उसके अलावा वो क्या बनेंगे, बहुत ही स्लोली स्लोली बनेंगे, यानी कि हमारे पास डिफरेंट प्रोसेस के थ्रू उनको कंट्रोल किया जाता है। तो यही हमारी केमिस्ट्री थी इन्वॉल्व थी जो स्केलेंट की फॉर्मेशन के अंदर और उसकी प्रिवेंशन के अंदर। तो प्रिवेंशन के अंदर ये हमारे पास डिफरेंट रिजॉर्प्शन की जो थ्योरीज जो हमारे पास है वो उसने बताया कि किस तरह प्रिवेंशन की जा सकती है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो का वेट लाजमी करें, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट भी करें अगर कंफ्यूजन है, और शेयर भी लाजमी कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।